Hello guys, this is Ashutosh Darekar and welcome to free experience. और आज हम लोग बात करने वाले हैं cybertech के वैकेंसी के बारे में। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है cybertech की जो करंट वैकेंसी चालू है जी I S analyst के लिए, फ्रेशर्स के लिए है, तो अगर आपने नहीं देखा तो मैं आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, आप जरूर चेकआउट करिए और अप्लाई करिए अगर आपको जॉब सर्च कर रहे हो आप। और आज मैं मेरा एक्सपीरियंस और जो जी I S analyst की पोस्ट है उसके लिए जो interview process है वो आपके साथ शेयर करूंगा। So let's get started. So सबसे पहले हम लोग बात करते हैं एलिजिबिलिटी के बारे में। अगर आपको ये वैकेंसी के लिए एलिजिबल होना है तो आपको ग्रेजुएट होना ज़रूरी है, या फिर आप final year twenty twenty batch के रहेंगे तो भी चल जाएगा। और ग्रेजुएशन जो आपका है वो कंप्यूटर या फिर I T से होना चाहिए या फिर ज्योग्राफी से। सो बेसिकली ज्योग्राफी और टेक्नोलॉजिकल पीपल ये वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और जो वैकेंसी है वो मुंबई में ही है, थाने में। सो, अगर आप जॉब सर्च कर रहे हैं और जी I S में आपका लाइक इंटरेस्ट है तो फिर आपके लिए ये वैकेंसी बेस्ट हो सकती है। तो फिर मैं अभी interview process के बारे में और अपने एक्सपीरियंस के बारे में बताता हूँ आपको। सो फर्स्ट स्टेप रहेगा टेलीफोनिक interview. आप जब साइट पे जाएंगे और अप्लाई करेंगे उसके बाद में आपको कॉल आ जाएगा एक टेलीफोन, अगर आप शॉर्टलिस्ट हो जाते हो तो तो फिर वो कॉल पे आपको पूछेंगे कि लाइक इंट्रोडक्शन पूछेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल आप क्या करते हो और आपको जी I S के बारे में क्या मालूम है। G I S is geographic information system. और अगर आपको बेसिक आइडिया है और अगर आपको वास्ट नॉलेज नहीं भी है तो भी चलेगा, आ, क्योंकि जो सेकंड राउंड रहता है टेक्निकल interview, उसके लिए क्या क्या प्रिपेयर करना है वो एच आर लाइक जो आपको मेल करते हैं उसके साथ आ जाता है सब डिटेल्स, सो आप उसके लाइकवाइज आप प्रिपेयर कर सकते हो। सो टेलीफोनिक interview क्रैक होने के बाद वो आपको बोलेंगे कि लाइक आपका सेकंड टेक्निकल राउंड शेड्यूल किया जाएगा और आपको मेल आ जाएगा उसके लिए। बेसिकली गूगल मीट या फिर जूम पे आपका टेक्निकल interview होगा। और टेक्निकल interview में आपको जी I S के बारे में पूछा जाएगा, लाइक टेक्नोलॉजी के बारे में पूछा जाएगा, I T के बारे में बेसिक कंसेप्ट पूछे जाएंगे। और लाइक जो आपको भले जी I S के बारे में नहीं पता रहेगा तो फिर ईमेल में वो लोग आपको बताते हैं कि लाइक जी I S के बारे में क्या क्या प्रिपेयर करना है, वो सब आप प्रिपेयर कर सकते हैं गूगल से या फिर कहीं से भी आप कुछ भी रिफर कर सकते हैं। जस्ट बेसिक थिंग्स है जी I S के बारे में, ज़्यादा कुछ इन डेप्थ नहीं पूछेंगे। और बेसिक टेक्नोलॉजी के बारे में लाइक सर्वर क्या होता है एंड कस्टमर रिलेशनशिप के बारे में पूछेंगे, क्योंकि वो भी बेसिकली ट्रबल शूटिंग का जॉब है। सो, बस टेक्निकल रहेगा इतना ही, ज़्यादा कुछ हार्ड नहीं रहेगा। अगर वो शॉर्टलिस्ट हो जाते हो तो फिर आपके लिए कॉल आ जाएगा एच आर के लिए, और like basic one to two days में आ जाता है कॉल। और आपका वापस से गूगल मीट या फिर जूम पे मीटिंग शेड्यूल की जाती है एच आर के लिए। और एच आर के टाइम पे वो आपको बता देंगे बेसिकली जॉब डिस्क्रिप्शन क्या है एंड आपका फैमिली बैकग्राउंड क्या है, आप क्या करते हो, आपका ग्रेजुएशन कैसे हुआ, और जस्ट पर्सनल थिंग्स के बारे में बताएंगे और क्या क्या बेनिफिट्स है ये जॉब के, वो सब बता देंगे। बेसिकली जॉब डिस्क्रिप्शन आपके साथ डिटेल में शेयर करेंगे और सैलरी वगैरह के बारे में भी आप वहाँ पे शेयर कर सकते हो। तो वो सब बेसिक रहेगा, ज़्यादा कुछ बड़ा कुछ लाइक डिफिकल्टी नहीं रहेगा आपको एच आर interview क्रैक करने के लिए। बेसिकली टेलीफोनिक और टेक्निकल interview क्रैक कर लिया तो आपका एच आर interview क्रैक हो ही जाएगा, इतना कुछ इश्यू नहीं है उसमें। सो, मेरे साथ भी वही यही हुआ था, लाइक मेरा फर्स्ट टेलीफोनिक राउंड हुआ था, उसके बाद में टेक्निकल और एच आर। ये जो मैंने क्वेश्चंस आपको बताए वो सब मुझे पूछे गए थे और आपको भी लाइक अराउंड वही क्वेश्चंस पूछेंगे या फिर उसके आसपास के क्वेश्चंस पूछेंगे, ज़्यादा कुछ डिफिकल्ट क्वेश्चंस नहीं होंगे। सो I hope कि आपको मेरा एक्सपीरियंस अच्छा लगा रहेगा और अगर आप ये अप्लाई करना चाहते हो ये वैकेंसी के लिए तो मैं डिस्क्रिप्शन और आई बटन में लिंक दे दूंगा, वहाँ पे जाके अप्लाई करिए। ठाणे में जॉब है, बहुत ही अच्छा वैकेंसी है for G I S enthusiast people. तो I hope आपको ये वीडियो भी अच्छा लगा रहेगा और अगर आपको और ज़्यादा जॉब अलर्ट्स और मेरे एक्सपीरियंसेस चाहिए तो जस्ट सपोर्ट free experience और मैं ऐसे वीडियोस आपके लिए लाता रहूँगा। Thank you.